अब से कुछी दिन पहले की बात है कि इसराइल के ऊपर एक मिसाइल से हमला हुआ जिसमें दरजनों बच्चों की मौत हो गई थी इसराइल ने उसी दिन कसम खाई थी कि हम इसका बदला जरूर लेंगे और आज इसराइल ने वो करके दिखा दिया है इसराइल की मौसाद और वहां की सेना ने मिलकर अपने दो सबसे बड़े दुस्मन अपने दो सबसे बड़े आतंकी जो माने जाते थे उनके लिए ऐसा करके इज्राइल ने अपना बदला तो पुरा कर लिया है, लेकिन बात यहीं पर खतम नहीं हो जाती। दरसल एक आथंकी यहाँ से हजबुला से था, तो दूसरा महीं हमास से। दोनों ही अपने-पने यहां के कमांडर थे। तो हजबुला पर हमले को लेकर यहाँ पर र सामने होंगे लेकिन इधर दूसरी तरफ अमेरिका आ गया है इसराइल के पक्स में अमेरिकी नेवी इसराइल के बिलकुल पास जाकर रोकी है और वो देख रही है अगर किसी तरह से भी इरान या कहीं से हमला होता है तो उन्हें वही के वहीं काउंटर किया जाएगा और खतम मानी जाती है और अगर आपस में टकराई तो बहुत बुरा हाल हो सकता है यह ऐसा नहीं है कि सिर्फ दोनों की बीच रहेगा यह इस तरह से हो सकता है कि इसकी चपेट में काफी सारे लोग और पूरी दुनिया आ सकती है खेर ऐसे में आप यहाँ पे इसराइल को क्या कहींगे कि क्या इसराइल में यह ठीक किया या नहीं किया या इरान अब हमला कर सकता है या हिजबुल्ला की तरफ से हमला किया जा सकता है और भी कहीं सारे सवाल यहां पर उठते हैं एक सवाल यह भी उठता है कि क्या भारत को भी ऐसे ही आपने आतंकियों से निस्तर नाबूत कर दिये जाए इस बारे में आपका क्या कहना है आपके क्या कमेंटस है आपको क्या लगता है वो कमेंटस करके ज़रूर बताईए कमेंटस बॉक्स में जयह हिंजय भारत ज़रूर लिकीगा नमस्कार धन्यवाद दूस्टो